और राइट, यहां हम आपन बात करेंगे फ्रॉक के स्कल वाले भागी, फ्रॉक का स्कल किस प्रिकार से प्योवस्तित रहे हैं, नौरी फ्रॉक के स्कल को दो तरह से देखते हैं, एक डॉर्सल दीम होता हैं, प्रिष्ट सते से और एक अधर सते से, तो संदक्षनाय और प्रिकार से यूँ देखा ज़ाता, जब हम स्कल की बात करते हैं, तो शल की नीचे की वर्टिब्लल उजो होता है, वो जुड़ाता है, ठीकर मों बद भारे मैं और अमने पढ़ाता, नौरीब्लल को यह पहते हैं, वह एटलस ल ág करते हैं? तो जो एटलस भाग हैं कहासे जुड़ा है, सकल वाली भाग से जुड़ेगा, तो इसका दिसे जब भाद करीगें यहाँ पर, तो अंतर गुंकाल जो रहे, जो एंडोस्केलेट है, वो यह सारी निलकर फॉर्म करते हैं, ठीके, कौल पॉर्म करीगें अंतर गुंकाल को, एंडोस्केलेट हैं, इनका सकल का आज जिसे हूं बोलते हैं, प्लस इनका वर्टिकल कॉलल, जिसके अंतर विविन वर्टिक्रा उपसकत रहते हैं, प्लस इनके अपैंडिकूलर, जिखे, जिन में उने पड़ता है, हैंडोन्स और लेगोंस, जिखे, फोर्लिंप और खेंडलिंप की जो ओंस थीओं, प्लस जिखे, अपने पड़ता श्रोणी मेखला और अंस मेखला, पैल्बिट एंड पैक्टोरल गर्डल, तो इन तीनों से मेखल इनका अंतर विखाल, जिखे, जिखे, पहले इस गल की बात करते हैं, इस गल की डॉर्सल गयों की सरच्छना, इस प्रिकार से कुछ हमें देखने क दूसरी चीज जो हमें यहां पर इंट्रेस्टिंग सी लगती है, वो यह है कि यहां पर इस एंडिया पर, जो लोग सबसे पहले देखते हैं, तो नीचे की तरफ अगर हम देखने हैं, तो यहां पर एक्स ओसिपिटल भाग हुपस्तित हैं, जिसके अंदर दो कॉंडाई जिए आप ऐस ओसिपिटल पॉंडाई जाएं, ठीके एक चीज है कि X ओसिपिटल में इसका मतलब भागर की तरफ उसिपिटल उबस्तित हैं, और इसी ओसिपिटल भाग से दो कॉंडाई निकलते हैं, उदिया आप नाप देती हैं, ओसिपिटल कॉंडाई अब इस ओसिपि इस से आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो यहां हमें देखता है, प्रोवाटेक भाग, यह दो जुन है, यह प्रोवाटेक भाग है, जो कि किस से करेक्टर है, किस से जुड़े वे इन्हें आगी जाएंगी तो हमां, यह हमारा श्रवन संपुड है, ठीके, ओडिटरी हाँ, ठीके, अब ओडिटरी कैप्सूल है, तो इसके अंदर जो चेत्र जैसी संद्शनावन को देख रही है, इस चेत्र जैसी संद्शनावन को हम क्या बोलते हैं, फिनिश्ट्रा उवेल्स, याद रभी वादी चीज यह है, नाश्ट में एक्सॉसिपेटल भाग है, एक् ठीके, जब हम इससे आगी जाएंगे, तो प्रोवर्ट एक भागे तो ठीके, वह उपस्त्त है, और जब हम इससे और आगी जाएंगे, तो क्या देख हम आपर ओडिटरी कैप्सूल, वह पस्त्त है, जो श्रवण संद्शन होता है, वह यहाँ पर उपस्त्त है, और इसके पास में, स्टेपेडियल नाम की संद्शना भी उपस्त रहती है, ठीके, वह आपने डाइगामेटिक ली शो नहीं की है, पर यह एक प्रकार की प्लेट को भी संद्शना है, जो कि यहाँ पर व्यवस्ते रहत, और इसको हम नाम कहते है, स्टेपेडियल प्लेट, ठीके, यह हमादर हमारे चीज़े सारी, कि यह वाद अब नाम जो है, कि इस तरह से हम आपर अरहिश्ट रहते हैं, दूस्ट्री बाइज, जब हम बात करते हैं, उपर की तरफ चलते हैं, तो उपर की तरफ चलते हुए हम देखता है, कौल सा भाग, फ्रेंटो पेराइटल भाग देख इसकी जब उपर की तरफ अगर देखी हैं, तो अब इक उन सा भाग देखते हुए, स्पिनेटमोईट, जो कि क्या कर रहा है, कुछ चोटी सी तरशनम है, और यहां पर प्री मस्दश्ट जो होता है, फोर ब्रेंट जो होता है, पूर्व मस्दश्ट भाग जो होता है, वो यही पर उपस्दित रहा है, तो हम बोल सकते हैं, पूर्व ब्रेंट का भाग जो है, और इसके अलावा जो गंद थैले होते हैं, जिन्हें हम और प्रेंटमोईट भाग के अंदर प्री मस्दश्ट भाग, पूर्व मस्दश्ट भाग या पूर्व ब्रेंट भाग जिके अब इसी भाग के यहां पर हम देखींगे किया में यहां पर आय ओर्विट उपसे हैं तो इस आय ओर्विट वाले भाग से अगर वो उपर की तरफ देखते हैं किस तरफ इसमें अधर सते हैं यह तो डॉसल प्यूम है, अगर हम किसी आई और्पिट के उपर भी तरफ देखें, तो इसके उपर यह त्मा पर, कुछ इस तरह की संद्रशना देखने को हमें मिलें, और इस संद्रशना को हम नाम देती हैं, पेले टाइन स्ट्रक्चर और यहां पर जमाजी का डैश होता है, इसको हम नाम देते हैं, पेले टाइन, प्रॉसस्स या प्रॉसस्स, तो उपस्त कहां है, आई ओर्विट के भाग में ही उपस्त है, चिकन, इसके उपर पर से पेले टाइं संद्रशना यह कहला है, दूसरी च आपर जोर का पोशन, ये उपरे जबड़ा का पोशन होता है। वो वाला portion यह उपस है अब इसको अगर हम पुलेगे तो इसकी सर्णश्टान दोनों जगेर पर सेम है और यह वाला भाग दो भागों में विभक्त रहता है डिवाइड रहता है ठीक है इस भाग को हम नाम देते हैं प्रिमटान जो है यहां पर अट्य faço किस से है डिफंध यहां और यहां बात कर्ते हैं किस से अटैश्ट हाई कि के तरुम के चलेंगे तो यह झी हम नेसल भाग भी उपस्त स्थए बीचने ट्राइंग डाइंगे combine dob year जिए बहुत जो हटा ड़ा है चिए इस नेसल खाग के आसपास हम देखते है कि क्या उपसथ लगेगा जो हम इसे के बाटर् inicial करते हैं जिए जहां हां से अंदर की तरफ वायू जारा है मुद ढलिए वह से निए अगे अब मेक्जिला की बात कर रहें, तो मेक्जिला जो है, प्री मेक्जिला उपर की तरफ उपर सते हैं, और इसी से नीचे की तरफ जा रहा है, मेक्जिला था, यह दोनों है, यह मेक्जिला खाते हैं, वहमें माँ को रख रहा है, यह मेक्जिला, प्री मेक्जिला से मेक्जिला आगे की तरफ connected है, external airs भाग भी यहाँ पर connected है, अब हम बात मिरते हैं यहाँ पर, जब धीरे-धीरे नीचे की तरफ भागे हैं, तो हमें क्या देखने को मिलता है यहाँ पर, quadro-jugal भाग, right, quadro-jugal भाग देखने को मिलता है, और last में हमें देखता है, quadrate cartilage, ठीक है, cartilage है, right, तो क्या होगा यहाँ पर, उपास्थर सर्रचना से यह बनावा है, और यह यहाँ से नीचे जुड़ेगा, तो किसने जुड़ेगा, निचले, जब रहे से, यह से कम अपर-jugal की बात करें, lower-joy से नीचे connected होगा, और इसी भाग से connected रहता है, ठीक है, दूसरी बात जो हम करत है, जिसे आप airy-void नाम देते, tri-radial सर्चना है, इसको नाम क्या देने है, airy-void, देखनों, इधर जा दिया है, उपर की तरफ भी जा दिया, और इसी नीचे की तरफ भी जा दिया, और दोनों तरफ उपर से थे है, इसको tri-radial सर्चना केते है, three-arial, ठीक, और इसी की just न सर्चना पूरी यहां पर, स्कल की हमें देखने को मिलें, तो पहला भाग हम यहां की बात कर लेंगे, दूसरे भाग हम इस भाग की बात कर लेंगे, इस सब और यह सब भाग, तीसरी बात जो करेंगे, हम high-orbital की बात कर लेंगे, उसके उपर कैसी सर्चना उपसने तर पहले है डाइन सन्रशना और चौती बात करने लिए हम उपर वादे जो हमारे क्या है अपर जो that is हम बोल सकते हैं उपरी जो बड़ा वड़ा जो भाग जिसमें नैक्सिला भी है और प्री नैक्सिला भाग प्री उपसदे जो नीचे की तर आगर वार्टो जो गड़ भी ठीक है तो इस सेले की संन्रशना हमें आसांबी से देखने को मिल जाते है एक हो चीश को मिलती है हो तो septum axillary भाव भी यहां देखने को मिलता है तो अगर हम इसे parts में याद करते हैं तो हम हमें चीज़ें आसामी से याद रहे जाएं तो यह जो आपने पात की upper jaw की उपर अब अब आपात करेंगे lower jaw की इसके नीचे भी तो यह जबना उपस्तत रहेगा जो हमने बोला पात को जुगल भाव की नीचे जो काटे लिए उपस्तत है उपस्त संवरचना है वहाँ पर उसकी उपस्तती देखी जाएं अब हम बात करेंगे इसकी नीचे दो और जोग ठीके नीचले जबने जब हम इसकी संवरचना देखते हैं तो हमें कुछ इसका कार्णी संवरचना देखने को बनती है दोनों तरफ से ये संवरचना इंदू समान सी लगती है इसमें ज़ादा कॉम्लिकेशन नहीं है अपर ज़ादा कॉम्लिकेशन हमें देखने को मिले from the of स्प्लैनियल भाग यह वाग हुए रेंटरी भाग इसको हम बोलते हैं मेंटो मेंटेलियन भाग चीकें यह बाग बच्चा इसको हम बोलते हैं कोरुनरी भाग चीकें तो इस तरह से लोवर जॉब पस्दित रहें यह कहलाती है आर्टिकुलर सर्पेश जोगी कहां जागर जॉइन करती है अब अगर बात करते हैं यहां पर मेंटो मेंटेलियन भाग हम बस्तित रहता है और वो दुनों मेंटेलियन भाग आपस में जुड़कर एक जगे पर संधी करती हैं तो this a. असनल धूर स्थी प्रेलियन भाग अब जहां जुड़कर आप्टपन करते हैं जोड़कर आपस में माटेलियन भाग एहां जुट रहें यहां पर भी इसकी संरच्छना इसी तरह है रही वहीं इससे आगे अगर हम जाते हैं तो इसकी संरच्छना कोर्णरी भाव केलाते हैं और नीचे की तरफ पार्टिक्यूलर सर्फेस अटैश्मेंट के लिए जुडाव के लिए पस्थर रहे कि इस तरह की संरच्छना हमें लोगर जौँ में देखने को मिलेगी संरच्छना क्या है मैकेलन पहाद अपस में जुड़ रहे हैं मैकेलन बना रहे हैं संधी बना रहे हैं एक्ट्री है एंगिलोस प्लैयल भाव है और नीचे की तरफ आएंगे तो कोर्णरी भाव उपस्तित तो यह संरच्छना उल संरच्छना की दरह उफस्तित रही है कि दूसरी जो हम बहुते है कि प्रमैक्सिला अभी deny अकरा तो अपर कि कि जौ न उर मेंसील हिंगा और यहुद्स रहें हैं है टि जैसी संवरश्चनाई उस्दश इसेके साथ मैंने को भाव देगा तो हाँ पे गोमर भाव इस पर भी टीख हमा संवरश्चनाई उन्हेना गोमरे रहें टीख क ना कि ले खत्क अब इसके बार जो संहर्शना यहों पर रहती है, उसे अहुट हायॉइट अपैरेटिस की नाम से जाते है राइच हायॉइट अपैरेटिस या हायॉइट करण की नाम से जाते और यह भी स्कल का अभी पार्ट माना जाते है ठीक है? बाइब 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 तो इस प्रकार का हायोईड उपकरण यहां देखने को मिले और यह हम दे बोलत था कि यह खुलीगा आजी चाकर, गनेट में खुलीगा चेहरो कि अब आज़से इस पास और रचना उपस्थित रहते हैं, अब वो ओलीगे यहां पर बाड़ि माँ भी धो प्रकार की प्रॉसेस या प्रवर्ट निकले रहे, चीके एभाशिका आधी की तरब जो प्रॉसेस, छोटी से प्रॉसेस्च नाम डेती है, यहां प्रॉसेस प्रवर्ट दिखे रहते हैं उन्हें अंदाम देते हैं Posterior Lateral Cross यारी ही पश्च पाश्वत देहे प्रवर्वर्ट ठीक है Posterior Position में है पीछी की तरफ है और Lateral, दोनों साइड की तरफ Lateral Position पर है इसके जिनाम इस तरह से दिया है दोस्टी चीज़ कि यहां से Cornula का भाग भी निकलता है तो Cornula भाग काफी लंपी सर्रशना में निकलता गया आपकी तरफ से तो इसको आप होते हैं Anterior Cornula और तीछे की तरफ इसकी सर्रशना छोटी होती है तो आप नाम देते हैं Posterior Cornula तो हाईवर्ट और पायर्ट जो है वो इस तरह की सर्रशना दिखा दा है एलर प्रोसेस है Posterior लेटर प्रोसेस है बोडी है और Cornula दोनों तरफ से बाहर की तरफ ट्यूप जैसे अलिका रुपी सर्रशना को बना तो ठीक है सब में आपने बात की किस भाग की प्रेल भाग की ठीक है इसी के साथ होते है यहाँ पर लोगर जो निछला चप्ड़ा और अपर चप्ड़ा चौस पड़ें और इसी के साथ यहाँ में हाइवाइड अपरेटस भी ठीक है और अपरेटस हमने बोला करण उपस्तत कहता है यहीं कंदी गलेट और फैरिंस भाग जो होता है उसके आसपास इसकी उपस्तती देखी जाए तो हाइवाइड अपरेटस लेका हमने इसके बाद हम देखी यह फ्रोग का ब्रेन इस प्रकार से है स्कल के दौरा को बढ़ रहेगा पहली बात तो राइच और अंदर की तरह उपस रहे है तो यहां हम बात रखते हैं प्रोग के ब्रेन हाग की ब्रेन किस तरह से रहा कर उपस रहे हैं राइच जब रचना बनाते हैं कुछ इस प्रकार की सरशना तेखने को मिलेगी हमें राइच क्षब तो बाते हैं ये के लापी है हमारी ओप्तिक नव चिकी ये के लापी है अप्तिक लोग ये के लाता है भाव फिशर भाव ठीक इस भाव को हम कहते हैं सेरीग्रल भाव सेरीग्रल पार्ट इसको हम खोलते हैं कॉर्पस स्ट्रेटम भाव इससा भष्णा को कॉर्पस स्ट्रेटम सट्रश भाव ये हमार देरी ये ये है और ये है आलफेट्ट्री नव ये है को पिक की ऐसे लिए है राइट नीचे की तरफ की संगरशना है और नीचे इसकी यहाँ पर इस प्रकार्स की संगरशना है और सिर्ज़न आगए एस प्रकार्स की संगरशना है तरहने बिल्दार नीचे की सिर्ज़न आप दोना है खुल मों पुलते हैं इत फंदी घुलबंद आपस। और यहां पर पिट्यूट्री भाव को पस्कत रहता या पिट्यूट्री बॉडी हम कहें यह जो है किसी कहते हैं ओप्टिक लोग ठीक है पेंड़ी की तरह पस्कत है अब नीचे बाज भाव को हम नाम देती है मेंडियूला और लोग ठीक हाव यहां पर पस्कत रहेगा सैरी प्रम भाव ठीक है और नीचे की तरह को अगर बात करती हैं तो यहां पर स्पाइदल कॉर्ड बस दिख रहेगा अब इसमें कुछ नर्वस भी निकलती हैं और नर्वस को भी मना देती हैं तो इसके लिए की संद्रशना हमें देखने को मिलते हैं ठीक है सबसे पहले अगर हमम फ्रॉक की ब्रेन की बात करते हैं तो फ्रॉक का ब्रेन कैसा है लंबा तंपी संद्रशना है चत्ती सप्टी संद्रशना है वाइत कलर की संरचना है और काफो कोवाल या सोफ्ट संरचना इसकी अंदर दो प्रकार की Vergleich अपस्तित रहती है मैनेंगे किस जो होते हैं वो दो प्रकार की पस्तित रहती है एक होता है पायामेटर और इक होता हमें dem05 जब पायोमेटर की बात करते हैं तो पायोमेटर कैसा है भीतरी है अंदर उपस उत्च रहता है और दूरामेटर जो है कि बाहर की सत्य होती है आउंसाइड बाहरी इसकार होता है बाहर की तरफ उपस्ते हैं ठीक है अंदर की तरफ वाई अब क्यूंकि यह अंदर है तो यह काफी क्रोमल सॉफ्ट संद्चना होती है जहांगर तो हो सकते हैं काफी समभेनी है मतर्या हमकर ब्लड वेस्किूलर सिस्टम जो है समभेनी को रहें तो रफ का सिस्टम जो है अपर अपस्ते हो रही तो पर अगर मोदे इस बाहर की संद्चना है तो काफी कठो होगी कि उसे प्रोटेक्ट करता है उसका क्या है मुझसुरिक्शा करणा परणना प्रोटेक्शन अब लेयर की बीच पे खाली स्पेस खाली चलिए भी उपस्त रहते हैं तो उनकी अंदर क्या बना रहता है? सेरिंब्रल फ्लूइड ठीक है? यह सेरिंब्रल फ्लूइड पे उनके अंदर अरा थ्रैड है तो इसमेकार ब्रेट की सब्रश्चना हम देखने हैं जो अंदर की बात करते हैं ब्रेट तीन भाग में विवाइड रहें चीक है? ब्रेट को अगर अंदर से देखेंगे तो यह तीन पार्ट्स को यह विवाईड होता है पहला भाग जो होगा को के लाएगा फॉर ब्रेट या प्रमस्तिश्क वच फोरब्रेंब हाग जो आपके उपर तरफ उपसित है जब आफ फोरब्रेंब की की बात करे के इसे लिए हपं तीन भाग में डिवाइट करता है जैसे अगर हम बात कि किने लिया सबसिप पहने लिया जो होता है ओ कहलाता है गुआना स्प्रकर ठीक है जब हम ग्राइन जिफिराउं की बात कर दें है तो यह मस्दिश्ट का पहला हाग है ठीक है फर्स्ट पार्ट है प्रवमस्दिश्ट इसका अटैश्मेंट किस्ते रिखा जाता है इसको हम बोलते हैं सबसे पहले बात तो कि औल्फेक्ट्री भाग है ठीक है ग्राण बाल भाग है तो यहां पर ऑल्फेक्शन सूने की जो शंदा होती है वो यहांपर देखी, जाए। ठिकर दूसरी चीज़, इसके अंदर भी एक घुहा उपस्द inhal जरेती है ठिकर एक कैिटी उपस्द जरेंगी, उस कैज़िका नाम नाम किसी नामपर रहता है, जोबर की का नाम ख़रेंगी यहांपर तो कैपी का नाम है राइनोजी ठीक है Rhino-Seal के विदि आमका उपस तेरे इसको हम फर्स्ट एंड सेकंड वेंट्रीकल के नामसे दी चाहते हैं पहला और उस्ट्रा वेंट्रीकल इस नामसे दी आम इस उचाहते हैं तो जब हमम सबसे पहले बात कररी है प्रमस्ठाशती तो पहला बाता है राइनन सिपैल राइनन सिद्रिंरों हम चिते लुक्त बात करते हैं हमने बुर् revers के बात केंट Uh þ decello देड शम्ता कैसे ह्ती है ध्रान केरें की शुने की शम्ता होतі है तो हम यहां देख दिए हैं, की all factory lobe हुआ है, यहां पर आ रहे ही। यहां पर आकर, दो lobes, अलग अलग प्रिकार की lobe बना रहे हैं, पिंड बना हुए हैं जिसे हम घान पिंड की नामसे ब्टाइका है। ठीक है, और फिट्री लोग के नाम से चानग है, ठीक है, इस तरह से हमाँ पर सनुचना है, और अंदर ली तरह अगर बात करेंगे, तो cavity उपसें यह राइनो सी, इसी के नाम पर, सिल मत और cavity, और राइनन से प्रलो उएस लिए राइनो सी, जिसे हम फर्स यह सेकेड पैट्री या निले, ठीक है? दो नाम इसे हैं को सकते हैं अब एक चीज यह है कि ओल्फाक्री लोग जो है यह ओल्फाक्री नर्व से connected है और यह ओल्फाक्री लोग कहां पुलेगी, पिंड कहां पुलेगी जो हमारे layers है, external layers है, यहां पर यह कुलते हैं और यहां से हम easily smell कर सकते हैं, सोंग सकते हैं रांड वावी चीज चोगती है, वो यहां पर हम कर सकते हैं, चीक है? तो इस तरह से उन राइनल स्पिरोग की बात है अब जब इसका दूसरे भाग की अब बात करेंगे तो दूसरा भाग इसके बात आता है, cellular हाँ पहला तो उने बुला और फैट्री बात भाग लेगा दूसरा भाग आता है, cellular हाँ नाम के देरे हैं हम इसे बात भाग की Cerebral भाग, तो Cerebral भाग भी देखते हैं कि यह Cerebral भाग Cerebral Hemispheres ले आता है और यह Hemispheres में डिविशिन कौन करता है पीछे, इस पिशर उपसमित, होता है वो की इसमें डिविशिन कहता है सब्सक्राइब प्रम काम करता है कि यह दो भाब में दिवाइट हो रहा है आवे जाए ठीक है अफिशनी उन्हें बात की तो हम यहामा पर यह भी पोलते हैं कि इनके अंदर जो कैपटी होती है उस कैपटी को उस गुखा को जो नाम दिया जाता है वो वहता है पैरसी कैपटी ठीक है इस गुखा का नाम को पैरसी कैपट अब जब हम आगी की तरफ चलेंगे तो हम इसको लेट्रल वेंट्रिकल की नाम से भी चांसे हैं मिन देखा कि हुआ भी हम नाम को वेंट्रिकल भी होते है ठीक है आगी की तरफ कर बढ़ेंगे तो हम देखेंगे इंटर्नल वेंट्रिकल या वेंट्रिकुलर फोराम में जैसी सर्विशना देखने को हमें आगी की तरफ मिले और जब हम इस भाग की बात करते हैं एक यहां पर हम देखते हैं कि वाइट श्रूइत कदर की मेटियृट्रिट्रिया मेटियृट्रि नव्स तत्रकाई यहां विलेखिंको मिले और इस भाग को हम नाम दे दे देते हैं पौरपरस स्ट्रेट आप चीकहने और इस बाग की connectivity की जो बात करती हैं तो वो आगी की तरब connected रहती है anterior का विश्र के द्वार अब देखें देहें डाइग्राम बेस की चीज़ यहां पर उन्हें बुला आगी की तरब cerebral hemisphere यहां दो बाग में और इस बात करते हैं तो हम बोल सकते हैं अब से उपर से तो सप्रें है और नीचे से जाज़ते हैं चौड़ें हो जाते हैं इनकी प्रकारवी सद्रशना हो रहते हैं अंदर से कैसे होते हैं यहीं बिल्कुल सॉप्ट ओमल होते हैं और यहां पर चिंगनी त्वचा उन्हें बिल्कुल स्मूध त्वच्छा देखने को मिलें अंदर की तरफ पिशर की बात ने कर रहे हैं इस hemisphere की बात करें ठीक है अब जो नीचे की तरफ हम आते हैं पहरे तरफ हम इसकी cavity की बात करेंगे अंदर बुहाज होए अब पहरा सील के बात कर आते हैं और उसको मांग lateral ventricular के नाम से भी चाट ठीक है अब नीचे की तरफ अगर आते हैं तो कौन सी सर्रशना आती है internal ventricular को रावार पतर अभी क्या है एक प्रकार की छित्र लोगी सर्रशना है जो की internal ventricular को रावार कहला है नीचे यहां पर इस सर्रशना में क्या उपस्तित रहते हैं नीचे की तरफ वाई श्वेज रंग की medulated तंत्रिकाएं उपस्तित रहते हैं तो medulated nerves होंगी और इसी के साथ यहां पर कुछ वीच वीच में ब्रावन कदर की सर्रशना हैं यहां पर इसी फाग को हम नाम देती है corpus stratum की सर्रशना यहां पर उपस्तित रहते हैं और इसका नीचे की तरफ जब जुड़ाव होता है तो किससे होता है एंटीलियन कंशनर से इसका जुड़ाव होता है अगल वो जबते समा योजनी चुड़ होती है उससे आगी जाकर चुड़ाव तो याद लवन क्या है कि यहां वर पहार सील कया है इससे पहरेवाले के राहे सील कला ले थी यहां मद पफ माम बाजत्य और बत पहरेला सील कया है हट दूशक क्यूंत हो striving है कि अब वह दूटेशाव यहां मिंगा करेंगे इसके तीसरी भाग की जिसे हम होते हैं, और बेंटा ही तीसरा बाग है तेला दा राइनल से पेल और दूसरा सेरेब्रूप, अब तीसरा बाग के लाइदा दाइन से फिरूप राइनल से पेल, सेरेब्रूप और तीसरा बाग दाइन से पेलूप जब इस भाग की बात करती हैं तो यहां पर एक अंदर की दरफ भुखा उपस्थ रहती है और उस क्याविटी का नाम होता है डायसील इस डायसील को हम थर्ड वेट्रिकल या तीसरा दिल रहे हैं कह सकते हैं पहला और दूसरा तो कहां किसको बोला प्राम में इसके अंदर जो उपस्थ था पूरा उसको और डायसील को मभूरती ने जब हम आगी बात करते हैं तो आगी की तरफ ऑक्टिक थैलेबस की जन्रचना हमें यहां पर कुछ देखने को मिलती हैं और इसका करेक्शन मिलता है एंटीर उस्टीरियर कमिशन जी क्या है क्याविटी को दियों में डायसी है इसको हम थोर्ड गड़िटर तीसरा में ले एक है अंदर की तरफ उपस्थ है अब यहां पर नीची की तरफ की सग्रचना दिखी ही हमें जिसे हम ओक्तिक थैलिबस नाम देखी रइट ऑक्तिक थैलिबस एक उभार है व्हीं सग्रचना यहां मिल रहें अब अब ऑटिक थैलिबस भाग यहां नीची की तरफ यहां यह दगा रखाव है बत्तब क्या हुआ एंटीर पोस्टिलियर का बैश्ट के नाम से जाने है। ऑक्तिक थैले बस भाग में देख रहे हैं कि क्या उपस्त है। ऑक्तिक नर्व्स जो है वो उपस्त है। और एक नर्व्स की जो सबचना है वो किस प्रकार से है। अगर यह राइट साइड की है तो यह कमा जा रही है। लेफ्ट साइड की ओर जा रही है। और अगर यह लेफ्ट साइड की है तो यह राइट साइड की ओर जा रही है। तो एक परकार से क्या बना रही है। क्रॉस बनाने, एक क्रॉस यहाँ पर बनाने, अपोसेंट साड़ से दूसरी चड़ीय पर यह जाड़ी, तो इसलिए हम इसको नाम लेते हैं, और पिक की ऐसेट, जैसे अगर मों, देखें, मियोसिस भी क्रिया, अर्ड सूत्री विवाजन भी क्रिया लेते हैं, तो हम पर भी क अब नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे, तो यहाँ पर पीनियल स्टॉक जैसी संदरशना, जब हम इसको उल्टा देखते हैं, यह तो एक साइड का भी हुआ है, डॉसरों भी हुआ देखेंगे, पीछे की तरफ से, तो हम क्या देखेंगे, यहाँ पर इस तरह की स्टॉक हम भी संदरशना देखने को मिलें, और यहाँ पर इसी जड़े से क्या अटैश्ट होगा, पीनियल बॉडी, ठीके, पीनियल बॉडी भी यहने पर अटैश्ट देखने को मिलें, ठीके, व्रिंत के गवारा जो जुड़ी रहें, अब आगी की तरफ चलते हैं हम, तो यहाँ अब हमें, इनफंटेविलर की संदरशना भी देखने को, बिल्के लिए, इनफंटेविलर के नीचे की तरफ क्या उपसित है, हाइपोफाइसस, तो इनफंटेविलर और हाइपोफाइसस भाव, दोनों मिलें क्या बिलाती है, पिट्यूट्री ग्वाडी, और यह क्या कर रही है, हमारे बताफ्रॉप के जितने भी प्रॉससेस हैं, उनको नियंकृत कर रहे हैं, एक तरफ यह अंतिस राभी क्रती की तरह यह काले कर रहे हैं, दो रोक मिलें, और नीचे की तरह पेलियम रूपी संदरशना उपसिता, तो इस तरह से फोर प्रेंट क हमने तीन भाग में डिवाइट किया, पहला वाइलन से पिलाओ, जो प्राइंट से संबन दिता, दूसरा सैरे क्रव, जो भी दो हैंट स्पियर में जाला था, तीसरा डायन से पिलाओ, जिसे हम आप हो रहे हैं, कि यह किसमें रिलेटेट है, पिटीम फ्री प्लाइट और ओ कौन सा भाग उपसक्त रहेगा, उस भाग को हम कहते हैं, मिट्रीम, मिट्रीम भाग, चिकें, मध्य, मस्तष्क, मिट्रीम भाग की अदरम बात करते हैं, तो यहां पर मूश्ट प्रवेट्री कॉन सी जगे आगी है, ओक्टेक, योग, हम बोलें यूए, कि मिट्रीम भाग यह सबसे चौड़ा फाग होता है, सबसे ज़्यादा पार्ण एकिलावा होता है और यहां पर ओक्तिक लोग आता है अब इसके अंदर जो क्याविटी है उसे हम बोलते हैं ओक्तो-सी, क्योंकि ओक्तिक लोग के अधार पर है, पिंड है यहां पर इसके अधर की के दोटिक को अप्टिक सीली या ऑप्टो-सीली के नाम से जाना जाता है ट्यक, दूसरी पासबों है हम बोलते हैं यहां पर कि यहां पर जुडाव होता है उस संख्रश्ना को बोलते हैं एकिड़क और सिल्वियस या फिर की टर आईटर की नाम से इस सर्ष्ष्ष्णा को पहाँ चाहिए चीक है? बदब उने पूला यहांपर आप्टिक लोग की सर्ष्ष्ष्णा है सुब्से बड़ा भाव है, मद्यभिस्दश्ष्ष्णा यहांपर से जुड़ा होगा, और हम आप्टिक लोग भाप को रिख होगी नाम देती है क्वाग पे चैन कि अब लास्च भाग अदमने को मादरा जिसे हम कोते हैं आइन जो कि समसे हैं। लास्च की अरभ एंटि भाग की तरभ कुपसित ड्रेन जिसको नाम दिया है थर्ड भाग पश्च मस्थिस्ट। हिंड ब्रेग यह प्रेंग का भाग को भाग में विभागे रहता है सैली बैलों और मेडूला और लगों पीट इन नो भाग में इसे विभाग पसे जो हम सैली बैलों की बात करते हैं जो भाग है वह यहां पर, जो सरड़्शना हमें देखिए तो इस भाग को चोटी सी सनर्शना है साधा, बड़ी सनर्शना नहीं है और इसकी अंदर पे यहां बशाव पसलित जो भाग तक बर ईसके तो भाग की, समेडूला और लगों रप अब जो करेंगर सेले बैलों की बात करा रहे हैं तो सैले एलों में क्या देखनी को मिलेगा की यह समरशना जो होती है यह पैल संतुलण बनाती है फुरी बॉडी का ठीक है और फुनी बॉडी को नियंतर्त रगई है, मेंटेंक रगई तो इस बहुत कारे ही होता है कि सब्सक्राइब किस प्रकार से बना है, बैलेंस बनाकर पुड़ा गोड़ी को नियंदर बढ़ना कारे होता है, यह पर्च केविटी उबस्त रहती है, उसको हम मेंटा सील नाम देती हैं, और यह मेंटा सील पूर्थ वेंटील केला है, चौथा बैल है, तो डिल है आप केलाता है, कैविटी का भाव है, सील मतलब भूहा, ठीक, दूसरी बार मेंटी लग नुपरी नाम की, यह जस मीची की तरफ है सकडी संगर्चना है, चोटी संगर्चना है, और आगे की तरफ यह पुलती है, स्पाइनल कॉड, ठीक है, स्पाइनल दूसरी बार इस भाब का कालिय क्या होगा है most probably यह क्या करती है हमारी जितनी भी शालिक सरचनाई है वो किस तरह से बोल्ग करें जितनी भी हमारी कालिक ही है फिजियोलोजी है उसको यह नियंदर रखती है इसका मतल यह हुआ कि हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है श्वसंगंत्र को यह नियंदर कर रही है उसको यह नियंदर कर रही है काले भोले काले टैना यह नियंदर से थी म हमें बेरी सेंकल प्रावस्ट्रश भाग थी म हमें एवाइवलिक है कोड़ वाले भाग में आगी जाकर पुले